हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके पास एप्सन का इको टैंक प्रिंटर जैसे कि 3110, 3115, 3150 है और अगर उसमें आपका कुछ दिक्कत आ गया, जैसे कि आपका प्रिंटर में मैसेज आ रहा है Epson ink pad at the end of its life span, या फिर आपका nozzle चेक करना होगा या फिर हेड क्लीन करना होगा, तो आपको फिर एप्सन का reseter या फिर एडजस्टमेंट program चाहिए होगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को एप्सन का reseter program देने वाला हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर पाओगे। डाउनलोड करने के टाइम आप लोगों को इस तरह से कुछ मैसेज आएगा, आप इसको इग्नोर कर दीजिएगा। इसको क्या करना है, गूगल क्रोम ब्राउज़र में जब आप डाउनलोड करोगे, आप डाउनलोड्स में जाकर कीप डेंजरस फाइल इसको करना है। फ्रेंड्स, डरने की कोई बात नहीं, ये आपका कंप्यूटर या लैपटॉप को कोई हार्म नहीं पहुंचाने वाला। इसको ओके कर देना है, कीप डेंजरस फाइल ओके कर देना है, तो आपका फाइल डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा। इसको राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट करना है। आपके पास अगर कोई जिप एक्सट्रैक्टर है, क्योंकि ये जो फाइल डाउनलोड होगा ये जिप फॉर्मेट में हो जाएगा डाउनलोड। इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। यहाँ पर एक्सट्रैक्ट करने के बाद इस तरीके से फाइल दिखाई देगा आपको। एडजस्टमेंट program यहाँ पर जाकर एडजस्टमेंट program इस फाइल को रन करना है। डबल क्लिक करने के बाद ऐसा मैसेज आएगा, इसको ओके प्रेस करना है। ओके प्रेस करने के बाद ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, आपका मशीन का आईडी यहाँ पर शो करेगा। आपको क्या करना है, एक टेक्स्ट पैड खोलना है। आपको इसको क्लोज नहीं करना है। डेस्कटॉप में जाकर न्यू करके एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स लेना है और ये जो मैसेज यहाँ पर शो कर रहा था, यहाँ से मशीन का आईडी आपको कॉपी कर लेना है। डायरेक्ट कॉपी तो नहीं हो पाएगा यहाँ से, आप यहाँ से देख देख के टाइप कर लेना।
इस तरह से टाइप कर लेना। मेरे पास ऑलरेडी ये सेव्ड है। उसके बाद इसको क्लोज कर देना होगा और कीजन फोल्डर में जाना पड़ेगा। वहाँ पर जाकर लास्ट वाला जो W L gel Epson L three one one zero इस एप्लीकेशन को रन कराना है और लाइसेंस मैनेजर में जाना है यहाँ पर। उसके बाद ऐड लाइसेंस करना है। यहाँ पर आपको फिल करना होगा कस्टमर नेम, कंपनी नेम कुछ भी भर दीजिए। और हार्डवेयर आईडी यहाँ पर चाहिए होगा। वो जो आपने उस वक्त मशीन का आईडी कॉपी करके नोटपैड में लिख लिया था हम लोगों ने, उसको यहाँ पर कॉपी करना है और हार्डवेयर आईडी का प्लेस में यहाँ पर पेस्ट कर देना है और सेव कर लेना है। उसके बाद क्रिएट लाइसेंस की पर जाना है और ओके कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इतना ही काम है और इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद यहाँ पर देखिए एक फोल्डर आ गया लाइसेंस की का। यहाँ पर जाना है और यहाँ पर सभी फाइल को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद बैक पर जाकर ये जो फोल्डर था यहाँ पर सभी कॉपी, कॉपी किया हुआ फाइल को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद ये जो प्रोग्राम को हम लोगों ने फर्स्ट टाइम रन किया था, इसको डबल क्लिक करके रन करना है। देखिए फ्रेंड्स, आ गया हम लोगों का एडजस्टमेंट प्रोग्राम ओपन होकर आ गया। यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका मॉडल सिलेक्ट हो जाएगा और पर्टिकुलर एडजस्टमेंट प्रोग्राम मोड पर जाना है। जाने के बाद अगर आपका प्रिंटर इंक पैड ख़त्म हो गया, ऐसा मैसेज आ गया, Epson ink pad at the end of its life span ऐसा मैसेज आ रहा है, तो यहाँ पर वेस्ट इंक पैड काउंटर में जाना है और ओके कर देना है। यहाँ पर प्रिंट का काउंट शो करेगा, ये जो बॉक्स दिखाई दे रहा है इसको टिक करना है और यहाँ पर क्लिक करना है।
यहाँ पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। यहाँ पर दो एक बारी इस तरह से एरर का मैसेज आ सकता है, लेकिन दो एक बार आप लोग रिपीट करके ट्राई कर लीजिएगा तो ये हो जाएगा। और हो जाने के बाद आपका स्क्रीन पर मैसेज आएगा प्रिंटर को ऑफ़ करने के लिए। और सभी जो ये प्रोग्राम रन करने के टाइम पर आपका प्रिंटर ऑन होना चाहिए और ये ख़त्म हो जाने के बाद यहाँ पर मैसेज आएगा प्रिंटर को ऑफ़ करने के लिए, आप प्रिंटर को ऑफ़ कर देना और यहाँ पर फिनिश कर देना, हो जाएगा। अगर आपको हेड क्लीनिंग करना होगा तो यहाँ पर आप हेड क्लीनिंग भी कर सकते हो, इंक चार भी कर सकते हो, टेस्टिंग पेज का प्रिंट भी ले सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सभी काम आप कर सकते हो।